दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी आप किस तरह से बहुत ही आसान तरीके से घर के सामान से अपने चेहरे और शरीर के अनचाहे बालों को हटा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं।
Hello everyone, welcome to Rupa's passion world. दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही खास रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। आज मैं इस वीडियो में आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ आप किस तरह से बहुत ही आसान तरीके से घर में ही अपने अनवांटेड हेयर को रिमूव कर सकते हैं। चाहे आप अपने अपर लिप्स, चिन या फिर फेस के अनवांटेड हेयर को रिमूव करना चाहते हैं या फिर हाथों पैरों में जो अनचाहे बाल आते हैं उसे रिमूव करना चाहते हैं। इस रेमेडी से बहुत ही आसान तरीके से, पेनलेस तरीके से आप अपने अनवांटेड हेयर को रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना, बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए।
दोस्तों, ये रेमेडी आपके स्किन में 100% वर्क करेगी और इस अमेजिंग रेमेडी को बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए वैसलीन। मैं यहाँ पर बस बहुत ही कम क्वांटिटी में वैसलीन ले रही हूँ और आपको वैसलीन बहुत ही आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर या फिर लोकल मार्केट में मिल जाएगा। वैसलीन हमारी स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है। हमारी रूखी सूखी बेजान सी स्किन में ये ग्लो लेके आती है, एक शाइन, एक चमक लेके आती है और हमारे स्किन को ना बहुत ही सॉफ्ट और स्मूथ बनाती है। नेक्स्ट हम यहाँ पर ले रहे हैं एक चम्मच गेहूं का आटा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप गेहूं के आटा ले सकते हैं, चाहे तो आप बेसन ले सकते हैं या फिर राइस फ्लोर जो आपके पास अवेलेबल है आप उसे ले सकते हैं। गेहूं के आटा हमारे स्किन से जो डेड स्किन सेल की लेयर है उसे रिमूव करती है, स्किन को टाइट करती है, स्किन को साफ करती है, क्लीन करती है, ग्लो लेके आने में भी मदद करती है। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच गेहूं का आटा लिया है, उसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच चीनी यानी कि शक्कर। जी हाँ दोस्तों, शक्कर और गेहूं के आटा एक साथ मिलके ना एक नेचुरल वैक्स बनाती है। जैसे कि हम पार्लर में जाके थ्रेडिंग करवाते या वैक्सिंग करवाते हैं, जिस जो कि हमारे जो अनचाहे बाल है उसे अंदर से खींच के निकालते हैं, बिल्कुल उसी तरह से एक नेचुरल वैक्स यहाँ पर बनने वाला है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर ऐड किया है हल्दी। हल्दी क्या करता है, हल्दी में ढेर सारे एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि स्किन में रैशेस को आने नहीं देती है, स्किन को साफ करती है, स्किन में ग्लो लेके आती है। नेक्स्ट आपको इसे एक पेस्ट बना लेना है, उसके लिए आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं कच्चा दूध। कच्चा दूध स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है, स्किन को लाइटन ब्राइटन करता है, ग्लो लेके आता है और एक थिक सा एक गाढ़ा पेस्ट हम यहाँ पर बनाएंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और आपको ध्यान रखना है ये जो मैंने यहाँ पर चीनी डाला है ना वो मेल्ट हो जाना चाहिए। अच्छी तरह से मिक्स करना, जब तक कि चीनी अच्छी तरह से मेल्ट नहीं हो जाता है तब तक आपको मिक्स कर मिक्स कर लेना है। अच्छी तरह से मिक्स हो जाने के बाद एक ऐसा थिक पेस्ट बनके तैयार हो जाएगा और इसे हम सेट करने के लिए देंगे। 5 मिनट के लिए हम इसे अब छोड़ देंगे। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरह से अप्लाई करना है। तो इसे अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फेस को क्लीन कर लेना है। ध्यान रखना है उसमें पानी या फिर ऑयल वगैरह ना हो। अच्छी तरह से क्लीन कर लेने के बाद इसे अपने फुल फेस पे अप्लाई करना है। अगर आपके चेहरे पे छोटे छोटे बाल है तो ये उसे भी रिमूव कर देगा। आप चाहे तो सिर्फ अपने अपर लिप्स पे इसे अप्लाई कर सकते हैं, या फिर जहाँ पर भी आप अपने अनवांटेड हेयर को रिमूव कर करना चाहते हैं वहाँ पे इसे अप्लाई कर सकते हैं। अच्छी तरह से एक मीडियम कंसिस्टेंसी की लेयर आपको अप्लाई करना है, ज़्यादा थिक भी नहीं और ज़्यादा पतला भी नहीं। इस तरह से आपको अपनी फुल फेस पे इसे अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद इसे छोड़ देना है सूखने के लिए। कम से कम पंद्रह मिनट आपको इसे ऐसे ही छोड़ देना है ताकि ये अच्छी तरह से सूख जाए। और ये रेमेडी ना आपके चेहरे को सॉफ्ट स्मूथ भी बनाएगी, स्किन को टाइट भी बना के रखेगी और स्किन में जो डेड स्किन सेल की लेयर है उसे रिमूव करके स्किन में ग्लो लेके आएगी। और रेमेडी सूखने के बाद इस तरह से आपको अपने हेयर के ऑपोजिट, हेयर ग्रोथ के ऑपोजिट डायरेक्शन में इसे इस तरह से रब करते हुए निकाल लेना है और ये आपकी स्किन से जो छोटे-छोटे बाल है उसे रिमूव करेगी। इस तरह से आपके हाथों में ये जो पैक निकल के आ रहा है ना, इसके साथ आप देख सकते हैं छोटे-छोटे जो हेयर है वो निकल के आ रहा है। बहुत ही आसानी से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल भी पेनलेस नहीं है और बहुत ही आसानी से ये आपकी जो अनवांटेड हेयर है उसे रिमूव करता है। सिर्फ यही नहीं, ये आपकी स्किन को ना मॉइस्चराइज भी करता है, सॉफ्ट स्मूथ करता है। और इस तरह से आप जब इसे निकालेंगे, ये सिर्फ अपर लिप्स की हेयर या फिर चेहरे में जो अनवांटेड हेयर है सिर्फ उसे ही नहीं, स्किन से जो डेड स्किन सेल है, जो डेड स्किन सेल की लेयर जम जाती है, जो मैल जो गंदगी जम जाती है उसे भी रिमूव करती है, स्किन को डीपली क्लीन करती है। और इसमें कच्चा दूध और वैसलीन मिलाया हुआ है जो कि हमारे स्किन को ना ग्लो करने में मदद करती है, हमारे स्किन को ये लाइट एंड ब्राइटन करती है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर से जो अनवांटेड हेयर है वो एकदम खींच के ये निकाल रहा है और ये आपके स्किन को ना सॉफ्ट स्मूथ बनाएगा और आपकी जो अनवांटेड हेयर है उसे भी रिमूव करेगा। तो इस तरह से फुल फेस में जो आपने लगाया है इस पैक को अच्छी तरह से इस तरह से रब करते हुए निकाल लेना है। उसके बाद पानी से, नॉर्मल वाटर से अच्छी तरह से इसे क्लीन कर लेना है। और इसे धोने के बाद आप देख सकते हैं स्किन कितना क्लियर, सॉफ्ट और ग्लोइंग हो गई है। और मेरे स्किन पे बहुत ज़्यादा बाल नहीं थे, बहुत छोटे-छोटे बाल थे, वो बिल्कुल रिमूव हो गया है और स्किन एकदम ब्राइट और ग्लोइंग दिख रही है। तो रेमेडी को ज़रूर ट्राई करना दोस्तों, कैसा रिजल्ट मिला है ज़रूर कमेंट करके बताना।
तो आपने देखा ना दोस्तों, कितनी आसानी से घर के सामान से ही आप अपने अनवांटेड हेयर को रिमूव कर सकते हैं। तो रेमेडी को ज़रूर ट्राई करना दोस्तों। वीडियो कैसा लगा है ज़रूर कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर देना। बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।